Hello students, welcome to genius IAS. स्वागत है आपका general science MCQ series biology में। फिर से हाजिर हैं हम एक और नए टॉपिक के साथ जिसका नाम है Blood Transport System। तो क्या होता है ब्लड? ब्लड जो है एक कनेक्टिव टिश्यू है जो हमारी पूरी बॉडी के अंदर क्या करता है, कनेक्शन बना के रखता है। हर एक बॉडी ऑर्गन के अंदर ब्लड जो है फ्लो करता है, ठीक है। देन यानी जिस भी बॉडी के जिस भी ऑर्गन को जिस चीज की रिक्वायरमेंट होती है वो कैसे पहुंचते हैं उन तक, वो ब्लड के थ्रू फ्लो करके वहां तक पहुंच जाते हैं। जिस ऑर्गन को जिस भी न्यूट्रिएंट की रिक्वायरमेंट होती है, या जैसे मान लो आपको सिर दर्द हो गया, ठीक है, और आप कहाँ से खाते हो, आप माउथ से इनटेक करते हो टैबलेट को, लेकिन आराम आपको सिर में होता है, तो वो कैसे पहुंचा, वो ब्लड के थ्रू मिक्स हो गई, ठीक है। तो इसी तरीके से हमारा जो है ब्लड कनेक्टिविटी बनाए रखता है। ट्रांसपोर्ट का मतलब फ्लो करना। तो क्या है ब्लड, क्या क्या उसके अंदर कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल हैं, किस किस चीज से मिलके बनाया, कहाँ उसकी फॉर्मेशन होती है, तो ये सारा जो है हमारी एक और ब्लड की सीरीज है जिसमें आप आई बटन को क्लिक करके आप उसको देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए आज हम MCQs के साथ इस टॉपिक को अच्छे से कवर कर लेते हैं जो प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं या फिर आने वाले एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। तो क्या है हमारा first question, function of haemoglobin. Haemoglobin क्या है? हीम प्लस ग्लोबिन। क्या है? हीम प्लस ग्लोबिन। क्या हुआ? हीम मतलब आयरन, ठीक है, तो यानी ग्लोबिन होता है एक प्रोटीन जिसका कैसा ओवल स्ट्रक्चर होता है, या आप कह सकते हो ग्लोबुलर हेड होता है इस तरीके से, तो वो हो गया हीमोग्लोबिन। अब इस प्रोटीन के अंदर क्या है, आयरन। आयरन क्या करता है, ऑक्सीजन के साथ मिक्स होकर क्या बनाएगा, आयरन ऑक्साइड, जिसकी वजह से ब्लड का कलर हो जाता है रेड। और ये ऐसा किसमें होता है, आरबीसी के अंदर। तो क्या करेगा ये, ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करेगा। डिफरेंट बॉडी ऑर्गन्स को जो है फंक्शन के लिए क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, ठीक है। तो क्या करेगा, function of haemoglobin in body is transport of oxygen. अब दूसरा क्या है, डिस्ट्रक्शन ऑफ बैक्टीरिया। बैक्टीरिया को कौन डिस्ट्रॉय करता है, बाहर से आने वाले जितने भी फॉरेन पार्टिकल्स हैं उनसे हमें कौन बचाता है ताकि हमें रोग ना हो, वो होते हैं हमारे डब्ल्यूबीसी। ये किसमें प्रेजेंट है, ये हमारे ब्लड में कुछ सेल्स होते हैं, एक होता है प्लाज्मा, एक होती है सेल्स, ठीक है। प्रिवेंशन ऑफ एनीमिया। एनीमिया किससे होता है, जब हमारी आरबीसी की फॉर्मेशन ना हो और उसकी फॉर्मेशन के लिए हमें क्या चाहिए, आयरन चाहिए, तो हम आयरन को यूटिलाइज करके एनीमिया से बच सकते हैं। या फिर दूसरा जो हमारा विटामिन बी सिक्स है या बी ट्वेल्व है, वो भी किससे बचाते हैं हमें, एनीमिया से बचाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, In which of the following creatures hemoglobin is dissolved in protoplasm? यानी जो सेल के अंदर लिक्विड प्रेजेंट होता है उसे हम बोलते हैं protoplasm, which is the physical basis of life. Protoplasm क्या है, Physical basis of life, क्योंकि सेल जो है हमारी क्या है, बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ, और उसके अंदर जो प्रोटो मतलब फर्स्ट, प्लाज्मा मतलब सब्सटेंस, जो फर्स्ट लिक्विड सब्सटेंस देखा गया था जिसके अंदर बहुत सारी सेल ऑर्गेनलीज प्रेजेंट होते हैं, वो क्या है, प्रोटोप्लाज्म। और उस वो क्या है, उसी के अंदर मतलब सेल्स हमारी लाइव तब होगी जब उसमें प्रोटोप्लाज्म होगा, लिक्विड प्रेजेंट होगा, अदरवाइज क्या होगी, डेड। ठीक है। सो प्रोटोप्लाज्म के अंदर क्या है, हीमोग्लोबिन मिक्स है। अब वो मिक्स हो गया तो क्या बन जाएगा, हीमोसाइनिन। और ऐसा किसके अंदर होता है, अर्थवॉर्म के अंदर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्या है, ब्लड। ब्लड क्या है, ब्लड इज, हमने पढ़ा था ब्लड जो है पूरी बॉडी के साथ क्या करता है, कनेक्शन बनाए रखता है, ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है। देन ब्लड क्या हुआ, एक कनेक्टिव टिश्यू, जोड़ के रखने वाला टिश्यू क्या होगा, कनेक्टिव टिश्यू। देन जो हमारे हर एक ऑर्गन की कवरिंग होती है, कवरिंग को बोलते हैं थीका, थीका मतलब लेयर, ठीक है। और अपर लेयर है तो हम उसे क्या बोलेंगे, एपिथेलियल। तो एपिथेलियल टिश्यू क्या है, यानी जो कवरिंग का काम करेगा, ठीक है, प्रोटेक्शन करेगा, जैसे कि हमारी स्किन हो गई। क्लियर। नेक्स्ट है व्हाट इज हीमोग्लोबिन। अभी पढ़ा था हीमोग्लोबिन क्या है, यानी ब्लड के अंदर पाया जाने वाला substance. The substance found in human blood क्या है, haemoglobin. Then substance found in leaves of plant, plant की लीव्स में कौन सा सब्सटेंस पाया जाता है जिसकी वजह से क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं, वो है आपका क्लोरोफिल। ठीक है। Then substance found in bone marrow, bone marrow के अंदर अलग अलग टाइप के सब्सटेंस पाए जाते हैं। एक होता है रेड बोन मैरो और एक होता है येलो बोन मैरो। तो जो रेड बोन मैरो है उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर इस टाइप के सब्सटेंस होंगे जिससे क्या होगा, जो हमारी आरबीसी डब्ल्यूबीसी की फॉर्मेशन में हेल्प करेगा। येलो बोन मैरो में फैट्स वगैरह ज्यादा पाए जाते हैं, ठीक है, तो वो दूसरे टिश्यूज की फॉर्मेशन में हेल्प करता है, जैसे कि स्टेम सेल्स हो गए। Clear. Secretion coming out from the pituitary gland. Pituitary क्या है, एक ग्लैंड है, ठीक है, और कौन सी ग्लैंड है ये, एंडोक्राइन ग्लैंड है। एंडोक्राइन वो ग्लैंड होती हैं जो अपना सिक्रेशन डायरेक्ट ब्लड के अंदर करती हैं, ठीक है। क्या है एंडोक्राइन ग्लैंड, कौन कौन से एंडो, ये हम आगे आने वाले चैप्टर्स में डिस्कस करेंगे, ठीक है। सो एंडोक्राइन ग्लैंड हमेशा हार्मोन रिलीज करती हैं, तो पिट्यूटरी से जो सिक्रेशन होगी उसे हम क्या बोलेंगे, हार्मोन, पिट्यूटरी के हार्मोन। क्लियर। पिट्यूटरी जो है स्मॉलेस्ट ग्लैंड है किसकी, हमारी बॉडी की स्मॉलेस्ट ग्लैंड।
क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Due to which the blood has red colour. Red का, ब्लड का कलर रेड किसकी वजह से है? अभी पढ़ा था हमने किसकी वजह से, हीमोग्लोबिन की वजह से। प्लाज्मा, हीमोसाइनिन, डब्ल्यूबीसी, ये सब क्या है? देखो जो ब्लड है उसके अंदर दो चीजें होती हैं, एक होता है प्लाज्मा और एक होती है सेल्स, ठीक है। और सेल्स में भी आपकी तीन टाइप हैं, कौन कौन सी? आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज और प्लेटलेट्स। आरबीसी क्या है, डब्ल्यूबीसी क्या है, प्लेटलेट्स क्या है, इनकी फर्दर डिवीजन वो सारा आपको हमारी दूसरी सीरीज में मिलेगा। Red blood corpuscles has colour due to, अब ब्लड जो सेल्स हैं उनका कलर रेड किसकी वजह से है? हीमोग्लोबिन की वजह से। क्लोरोफिल किस में पाया जाता है? लीव्स के अंदर। और क्या काम है इसका? फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है ये, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट प्रेजेंट इन लीव्स, ठीक है। तो जो ग्रीन कलर का क्लोरोप्लास्ट है उसे हम बोलेंगे क्लोरोफिल, जिसके, जिसका मेन जो एलिमेंट होता है वो क्या होता है? मैग्नीशियम, ठीक है। क्यूटीन क्या है? क्यूटीन जो है एक फैट की लेयर है, वो जो प्रेजेंट होती है किसके अंदर? एक्वेटिक प्लांट्स और एनिमल्स में, एक्वेटिक प्लांट्स और एनिमल्स में क्या, जिसकी वजह से क्या होगा, मतलब फैट की लेयर है ऊपर, है ना, तो पानी उसके अंदर एंटर नहीं कर पाएगा, तो वो एक्वेटिक एनिमल्स प्लांट्स आसानी से समुद्र के अंदर रह सकते हैं, क्योंकि पानी उनकी बॉडी में अगर चला जाएगा तो बॉडी वेट इंक्रीज हो जाएगा और वो सिंक हो जाएंगे, तो आसानी से फ्लोट कर पाते हैं। क्लियर? क्योंकि फैट क्या होता है? लाइट होता है, किससे? वाटर से। What function does blood perform in body? Body के अंदर ब्लड का क्या फंक्शन है? पूरी बॉडी के अंदर कनेक्शन बनाए रखना। क्या करता है? जो भी वेस्ट होते हैं उनको इकट्ठा करके ले आता है, कहाँ पे? किडनी के पास, जहां पे ब्लड क्या होता है? फिल्टर होता है। और दोबारा से जो वेन्स हैं, ब्लड वेसल्स दो टाइप के, आर्टरीज और वेन्स, और थर्ड जो है ये फर्दर इनका डिवीजन होता है कैपिलरीज, ठीक है। तो जो वेन्स है वो क्या करती हैं, पूरी बॉडी से इम्प्योर ब्लड को कलेक्ट करके हार्ट के पास ले आती हैं, और वो फिर वहां से कहाँ जाता है? लंग्स के पास ऑक्सीजनेट होने के लिए। So what function blood perform in body? Body के अंदर क्या फंक्शन कर रहा है वो? Takes oxygen to all part, all part को ऑक्सीजन की सप्लाई देता है, ठीक है। देन मेंटेन्स लिक्विडिटी। प्लाज्मा के अंदर कुछ प्रोटीन होते हैं जो क्या करते हैं, वो अलग-अलग फंक्शन करते हैं, जैसे फिब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन हो गए, वो क्या करते हैं, कोगुलेशन में हेल्प करेंगे ब्लड की। तो ऐसे ही एल्ब्यूमिन होता है, एल्ब्यूमिन क्या करता है, ओस्मोलैरिटी को मेंटेन करता है, यानी ब्लड के अंदर जो सॉल्ट की कंसंट्रेशन है उसको बनाए रखता है। हेल्प इन डाइजेशन, डाइजेशन में कौन हेल्प करता है, एंजाइम्स।
और हेल्प्स इन इरेक्शन। इरेक्शन के लिए कौन हेल्प करेगा? ये होते हैं आपके हॉर्मोन्स कह सकते हो आप, या फिर डिफरेंट ग्लैंड्स या फिर डिफरेंट बॉडी ऑर्गन्स। क्लियर? और ब्लड जो है फिल्टर होता है कहाँ पे? किडनी में। और ब्लड ऑक्सीजनेटेड होता है कहाँ पे? लंग्स में। तो प्यूरिफाई कौन करेगा? हमारी kidney. Average blood pressure of a human is, human के अंदर एवरेज ब्लड प्रेशर कितना होता है? 120/80। तो क्या है 120/80? इसको जानने के लिए हम नेक्स्ट स्लाइड देख लेते हैं। क्या है देखो, बॉडी के अंदर जो हार्ट है उसके पास ब्लड आता भी है और ब्लड को सप्लाई भी करता है। तो जब बाकी ऑर्गन को सप्लाई करेगा तो उसके अंदर प्रेशर ज्यादा होना चाहिए। प्रेशर ज्यादा होगा तो जो हार्ट की मसल्स है वो कॉन्ट्रैक्ट होंगी, ताकि वो सिकुड़ेंगी तो ब्लड आगे फ्लो कर जाए। तो वो होता है आपका सिस्टोल। ठीक है, जब हार्ट की मसल कॉन्ट्रैक्ट होंगी तो उस टाइम प्रेशर क्या होगा? ज्यादा, जो होगा 120 mm ऑफ एच जी। देन जब हार्ट की मसल रिलैक्स होंगी तो इसके पास जो है इम्प्योर ब्लड आके इकट्ठा हो रहा है। ठीक है, ये होता है डायस्टोल। तो जब हार्ट मसल कॉन्ट्रैक्ट करेंगी सिस्टोलिक प्रेशर, और जब हार्ट मसल रिलैक्स करेंगी तो डायस्टोलिक प्रेशर। ये होता है 120 और वन, 120 और 80 mm ऑफ एच जी। तो आंसर क्या होगा? 120 mm and 80 mm। So blood pressure systolic and diastolic of a healthy man. अब अगर इससे इंक्रीज या डिक्रीज होता है तो क्या होता है? अगर मोर देन हो गया 120/80 mm ऑफ एच जी से तो वो सिचुएशन होगी किसकी? आपकी हाइपरटेंशन, हाइपरटेंशन। और अगर लेस देन हुआ तो होता है हाइपोटेंशन। ठीक है, तो हेल्दी पर्सन का इतना होता है, बाकी नॉर्मल चलता रहता है 110, 70, 65 तक चल जाता है। Which of the following instrument, अब ब्लड प्रेशर को मेजर किससे करते हैं? हम ब्लड प्रेशर को मेजर करते, देखो प्रेशर के लिए हम मैनोमीटर यूज करते हैं और ब्लड प्रेशर के लिए स्फिग्मोमैनोमीटर। कौन सा? स्फिग्मोमैनोमीटर। अगर हम बात करें एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए तो एटमॉस्फेरिक जो यूनिट है वो है बार, तो इसलिए इंस्ट्रूमेंट क्या होगा? बैरोमीटर। ठीक है, किसके लिए? एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए। देन अगर गैसेज का प्रेशर हमें मेजर करना हो तो उसके लिए हम यूज करेंगे मैनोमीटर। क्या यूज करेंगे? मैनोमीटर, मतलब प्रेशर ऑफ गैसेस।
क्लियर? हाइड्रोमीटर किसके लिए? डेंसिटी के लिए। देन मल्टीमीटर, ये हम यूज करते हैं जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज होते हैं उसके अंदर अलग-अलग चीजें जब एक साथ मेजर करनी हो, जैसे उसका रेजिस्टेंस कितना है, ठीक है, उसका पोटेंशियल डिफरेंस क्या है या वोल्टेज कह सकते हो, उसकी पावर सप्लाई कितनी है, तो इन सबको एक साथ मेजर करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? मल्टीमीटर का, ठीक है। सेलिनोमीटर मतलब किसी भी लिक्विड के अंदर कितनी सोल्ट की अमाउंट है उसे उससे किससे मेजर करते हैं हम? सेलिनोमीटर से। क्लियर है? नेक्स्ट है blood pressure of an individual is 140 mm of Hg। कितना है? किसी पर्सन का जो ब्लड प्रेशर 140 दिया हुआ है। In this statement Hg refers to, Hg का मतलब क्या है? Hg सिंबल है किसका? मरकरी का, जो कि एक मेटल है और यही इकलौता मेटल है, यानी एकमात्र metal which present in liquid form. Generally सारे मेटल किस फॉर्म में होते हैं? सॉलिड फॉर्म में, ठीक है। तो मरकरी। देन हाइग्रोमीटर किसके लिए होता है? रिलेटिव ह्यूमिडिटी, यानी एयर के अंदर कितना मॉइस्चर प्रेजेंट है वो आप करते हो ह्यूमिडिटी से, ठीक है। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी मतलब अगर हम एयर के कंपैरिजन में दूसरी चीजों के अगर हम मेजर करेंगे तो, या फिर हम इसे स्पेसिफिक ग्रेविटी भी बोल सकते हैं। When a person becomes older, his blood pressure generally, जब कोई इंसान बूढ़ा होता जाता है, ठीक है, एज के साथ उसकी जो आर्टरीज और वेन्स है, कहने का मतलब है ब्लड वेसल्स है, वो स्टिफ होती जाती हैं, ठीक है, उनका पैसेज नैरो हो जाता है तो प्रेशर और ज्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। तो क्या होगा, जनरली जो प्रेशर है वो क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। क्लियर? नेक्स्ट है blood pressure of four persons give, देखो अलग अलग पर्सन का क्या दिया हुआ है, ब्लड प्रेशर दिया हुआ है, ये मिसेज एक्स का, ये मिस्टर एक्स का, ये मिस्टर वाई का और ये मिसेज वाई का। मिसेज एक्स का कितना है 90 बाई 60, मिस्टर एक्स का है 160 बाई 120, मिस्टर वाई का है 120 बाई 80 और मिसेज वाई का है 140 by 100। Whose blood pressure is normal in the following, इनमें नॉर्मल ब्लड प्रेशर किसका है 120 बाई 80, जो कि किसका है मिस्टर वाई का। तो आंसर क्या होगा आपका mister Y. Clear? The blood pressure in our body is, जो हमारी बॉडी के अंदर जो ब्लड प्रेशर है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर का कितना होता है, सिर्फ 15 टू 20% होता है अगर हम कंपेयर करें तो। लेकिन एटमॉस्फेयर तो बहुत बड़ा है और उसके अंदर जो प्रेशर है एटमॉस्फेरिक स्टैंडर्ड जो हम लेते हैं, वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना होता है, वन बार के इक्वल, जो होता है 760 mm ऑफ एच जी, ठीक है, या आप कह सकते हैं 76 centimetre of H G. Clear?
तो अगर हम कंपेयर करें, अब ब्लड वेसल्स हो गई बहुत नैरो, तो उसके हिसाब से ब्लड वेसल्स के अंदर जो प्रेशर है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से क्या होगा, ज्यादा। So greater than atmospheric pressure. Clear? For human blood transfusion which blood group is known as a universal donor? अगर हमें किसी को ब्लड देना है तो यूनिवर्सल डोनर कौन सा होगा? यूनिवर्सल डोनर की बात करें तो हम किसका दे सकते हैं, ओ ग्रुप का। ठीक है, ओ का हम दे सकते हैं क्योंकि ओ के अंदर कोई भी एंटीजन नहीं होता, तो जिस भी ब्लड ग्रुप को आप दोगे उसके अंदर उसी के एंटीजन होंगे, तो उसी के हिसाब से उसके अंदर एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होंगे। ठीक है, क्लियर? चलिए, blood group A B can accept blood from a person which blood group? A B जो है किससे ब्लड ले सकता है? अब देखो ए बी के अंदर दोनों टाइप की एंटीबॉडीज, दोनों टाइप के एंटीजन प्रेजेंट है, ठीक है, तो इसके अंदर एंटीबॉडीज क्या है, एब्सेंट है। अगर आप ए का दोगे तो उसके अंदर अपने आप बी बन जाएगा, बी का दोगे तो ए बन जाएगा, या फिर ओ बन सकता है। ठीक है, तो आप किसी भी ब्लड ग्रुप को आप दे सकते हो। तो ए बी क्या है, यूनिवर्सल रेसिपिएंट, मतलब सबसे ले सकता है, तो एनी ग्रुप। क्लियर? नेक्स्ट है, a person with A B blood group is sometimes called a universal recipient. अब ए बी ब्लड ग्रुप को हम यूनिवर्सल रेसिपिएंट क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसके अंदर एंटीबॉडीज क्या होती हैं, एब्सेंट होती हैं। So lack of antibodies in his blood, तो जो भी ब्लड ग्रुप आएगा उसी के हिसाब से इसके अंदर एंटीबॉडीज प्रोड्यूस हो जाएंगी। Next, a person meets with an accident and needs a blood transfusion but there is no time to check his blood group. एक पर्सन का एक्सीडेंट हो गया और इतना टाइम भी नहीं आया उनके पास कि वो उसका ब्लड ग्रुप चेक किए, ठीक है, मतलब सीरियस केस है, तो एकदम से आप क्या करोगे, कौन सा ब्लड ग्रुप उसे दोगे, which of the following blood group could be given to him, उसे आप कौन सा ब्लड ग्रुप दोगे, उसे हम देंगे ओ नेगेटिव, मतलब ना तो उसके अंदर एंटीजन प्रेजेंट है और ना ही आर एच फैक्टर प्रेजेंट है, ठीक है, दोनों चीजें एब्सेंट हैं, तो क्या होगा, वो जिसमें भी जाएगा उसी के हिसाब से उसकी एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होंगी, एंटीजन बनेंगे, एंटीबॉडीज प्रोड्यूस हो जाएंगे। Clear? A man whose blood group is not mean not known meets with a serious accident and needs blood transfusion immediately. फिर से वही क्वेश्चन है, थोड़ी सी स्टेटमेंट चेंज है कि हमें उसका ब्लड ग्रुप नहीं पता और चेक करने का भी हमारे पास टाइम नहीं है, तो आप कौन सा ब्लड ग्रुप उसे दोगे, तो ये होगा O and R H negative, ठीक है, जिसे हम क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल डोनर, क्योंकि क्या है इसके अंदर एंटीजन एब्सेंट है।
ठीक है, चलिए। A person met with an accident and there is no time to check his blood group. Which of the following blood should be given to him? अभी क्या था हमने, क्या है O and R H negative. Next question क्या है, ब्लड ग्रुपिंग। अब ये ब्लड ग्रुप के बारे में, यानी ह्यूमन के अंदर कौन सा ब्लड ग्रुप होता है, ए बी ओ। ठीक है, इसी से हम बना देंगे A B A B and O, और उसमें भी आर एच फैक्टर प्रेजेंट है कि एब्सेंट है, तो उसके हिसाब से होगा positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive और नेगेटिव। तो ओ नेगेटिव होगा हमारा यूनिवर्सल डोनर और ए बी पॉजिटिव होगा हमारा यूनिवर्सल रेसिपिएंट। तो कौन सा पर्सन कौन सा ब्लड ग्रुप ले सकता है, दे सकता है, ये आप हमारी वीडियो को देख सकते हो। सो ब्लड ग्रुप के बारे में बताया किसने, विलियम सॉरी कार्ल लैंडस्टेनर ने। ठीक है, विलियम हार्वे ने बताया ब्लड सर्कुलेशन के बारे में कि ब्लड कैसे सर्कुलेट करेगा, तो circulatory system यानी हार्ट चाहिए और हमारी ब्लड वेसल्स चाहिए। लुइस पास्चर ने क्या बताया, रेबीज वैक्सीन के बारे में और पास्चराइजेशन के बारे में। ठीक है, रॉबर्ट कोच ने मतलब कैट के बारे में बताया, कैट मतलब सी से कोलेरा, देन ए से एंथ्रेक्स जो कैटल में बहुत ज्यादा डिजीज होता है, और टी से आपका था टीबी। ठीक है, तो इन सब के बारे में किसने बताया, रॉबर्ट कोच ने। ये डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। R H factor derive its name from Karl Landsteiner ने क्या किया था, मतलब डिस्कवरी की किसके ऊपर, रेसस मंकी के ऊपर, जो कि बिल्कुल उसके ब्लड ग्रुप के अंदर एक अलग से फैक्टर प्रेजेंट था। फिर बाकियों को चेक किया कि किसके अंदर ये प्रेजेंट है, किसके अंदर एब्सेंट है, तो इसी पे यानी ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता हुआ दिखाया। दिख-, तो उन्हें पता लगा कि इसका तो बहुत बड़ा रोल है किसके अंदर, ब्लड ग्रुप के अंदर, तो उसी के बेसिस पे इन्होंने ब्लड ग्रुप को आर एच पॉजिटिव और आर एच नेगेटिव के बेस पे डिसाइड किया। तो ये किसका नाम है, मंकी का। क्या हो जाएगा, मंकी। क्लियर। नेक्स्ट है, a married couple adopted a male child. एक मैरिड कपल ने एक बच्चे को गोद लिया है। ठीक है, a few years later twin boys were born to them. अब उनको ट्विन बेबी भी हो गए, तो टोटल कितने हो गए उनके पास, 3। The blood group of couple is A B positive and O negative. अब कपल का ब्लड ग्रुप क्या है, ए बी पॉजिटिव और ओ नेगेटिव। ठीक है, अब ये नहीं बताया मदर का कौन सा है, फादर का कौन सा। जो ब्लड ग्रुप है of 3 sons is A positive, B positive and O positive. अब इन बच्चों के क्या क्या है, A positive, बी पॉजिटिव और ओ पॉजिटिव, ठीक है। So the blood group of adopted son, अब जो उन्होंने अडॉप्ट किया था उसका ब्लड ग्रुप क्या होगा। अब देखो पेरेंट्स से हम निकाल लेंगे जो इसका फैक्टर होता है आई ए आई, ठीक है, और इसका क्या होगा आई ओ आई ओ, कॉम्बिनेशन बनाएंगे क्या बन जाएगा आई ए आई बी आई बी आई ओ, ठीक है। तो ये ब्लड ग्रुप हो गया आपका ए और ये हो गया आपका बी, क्लियर। तो ये क्या हो जाएगा ए पॉजिटिव बी पॉजिटिव उनके खुद के बच्चे हैं, तो उन्होंने जो अडॉप्ट किया वो क्या है ओ पॉजिटिव, तो आंसर क्या होगा आपका ओ पॉजिटिव, क्लियर। नेक्स्ट है if the blood group of father is A and mother is O, अगर फादर का ब्लड ग्रुप ए है और मदर का क्या है ओ है, तो हम ले लेते हैं ए और ओ, ठीक है। तो इनसे जो फैक्टर बनेंगे वो गए आई ए और आई ओ, तो बच्चे का क्या हुआ यानी ए ब्लड ग्रुप इसमें नहीं है। फिर हम दूसरा करके देखते हैं, एक होगा कॉम्बिनेशन हाइब्रिड में, अब एक बनेगा आई ए और एक बनेगा आई ओ, तो अगर ये बनाएंगे आई ए आई ओ और आई ओ आई ओ, ठीक है। तो अब इसमें 50-50% चांस है किसके, या तो ए होगा उसका ब्लड ग्रुप या फिर ओ होगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो सकता है, बी नहीं होगा, ए भी नहीं होगा, तो क्या हो जाएगा उसका आंसर ओ, क्लियर। नेक्स्ट है what is the pH level of blood of normal person. जो हमारे ब्लड की पीएच होती है वो कितनी होती है, 7.35 से 7.45, मतलब अल्कलाइन पीएच, ठीक है। So pH value of blood अगर हम एग्जैक्ट लेते हैं मतलब दोनों की एवरेज, तो हो गई आपकी 7.4। सो ये थे कुछ क्वेश्चन Blood Transport System से रिलेटेड। हम अपनी सीरीज के साथ बने रहेंगे, तो तब तक के लिए thank you, have a nice day, good luck for your exam.